बासकर साथियों, साथियों आज हम बात करेंगे आपसे, अप्रेल 2018 में मेश रास कैसी रहेगी? साथियों, मेश रास वाले अप्रेल 2018 में ऐसा क्या करें जिससे उन्हें सफलता प्राप्थ हो और ऐसा क्या ना करें जिससे जो है उन्हें हानी नहो उस संदर्व में भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे साथियों, मेश रास वाले अप्रेल महने में जो भी उनके काम है या कामों का जो भी उनके उपर बोज है उसे शीक्र से शीक्र निप्टा लें क्योंकि यदि उस काम को वह बोज समझ कर निप्टाने की कोशिस करेंगे तो आगे आने वाले समय में वो सचमुच उनके लिए बोज बन सकता है लेकिन यदि वो काम को अपने उसी महने में अपरेल में ही निप्टा लेंगे तो आगे आने वाले समय में उन्हें इन किये गए समय से कामों का लाब मिलेगा, इसमें कोई संदेग हैं दूसरी बात मेंश्रास व् хорош वाले अप्रेल महँने में जो उन के सह कर्मचारी है या फुद का व्यक्ति उनका स्व कर्मकर्म करने वाला व्यक्ति है या कोई उनका रिस्ते नाते या परिवार में कोई बिल्कुल खास व्यक्ति है, ऐसे लोगों से विवाद ना करें, क्योंकि यदि मेशरास वाले व्यक्ति किसी आपसी खास व्यक्ति से विवाद करेंगे, तो उससे उनको अप्रेल महने में हानी उठानी पड़ सकती है, इसलिए विवादों से बचें, खास कर कोई आपका अपना सहे कर्मी हो, या परिवार का कोई आपका अपना ही खास व्यक्ति, अप्रेल महने में ही खर्चे हैं, मेशरास वालों के लिए आर्थिक स्थित कमजोर नहों, इसके लिए आराम और एश्वरी की वस्तुएं खरी दिने से बचें, साथी साथ, अप्रेल महना मेशरास वालों के लिए पेट का विकार लेकर के आएगा, बीमारी पेट संबंदी हो सकती है, अपचन संबंदी हो सकती है उन्हें, तो इसलिए जो है शावधान रहें, ऐसा खान पान ना करें, जिसकी वज़े से मेशरास वालों को किसी पिकार क की स्वास्त संबंदी तकलीफ उठानी पड़े साथियों यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें ताकि आगे आने वाली तमाम वीडियो आपको समय समय पर देखने को मिलती रहे हाँ यदि आपकी ऐसी इच्छा है कि लोगों को भ प्रीज हमें शेयर करना भी न भूले इश्वार आपको हमेशा सुखी रखे धन्यवाद